Hello friends, Narrine's Kitchen में आज हम रात की बची हुई रोटी से पाँच मिनट के अंदर एक बहुत ही मज़ेदार और टेस्टी wrap बनाने वाले हैं। इसे आप बच्चे या बड़े किसी को भी लंच बॉक्स में या सुबह के नाश्ते में दे सकते हैं। इसे हम एक नहीं, दो नहीं, पूरे आज तीन डिफरेंट तरीके से बनाने वाले हैं, वो भी घर में रखी हुई बेसिक इंग्रेडिएंट्स से। चलिए फिर रेसिपी स्टार्ट करते हैं। मैं यहाँ पर रात की बची हुई एक रोटी ली हूँ। आप इसके जगह में फ्रेश भी ले सकते हैं। इसे इस तरह से मैं पिज़्ज़ा कटर से बीच से कट कर ले रही हूँ। पिज़्ज़ा कटर अगर ना हो तो आप नाइफ़ या सीजर से भी कट कर सकते हैं। ये देखिए, इस तरह से कट कर लेना है। अब मैं थोड़ा सा मेयोनीज इस तरह से सबसे पहले लगा रही हूँ। ये इस तरह से मेयोनीज अच्छे से फैला लीजिएगा, फैला के लगा लीजिएगा। अब दूसरे साइड में यहाँ पर मैं इस तरह से रिंग के साइज़ में ऑनियन रख रही हूँ और इसके ऊपर इस तरह से, इस तरह से गोल गोल कट करके टमाटर रख दे रही हूँ। यहाँ पर एक कटोरी में मैं थोड़ा सा पनीर ली हूँ। अब इसमें मैं दो चम्मच भर के शेजवान चटनी डाल दी हूँ और इसे अच्छे से मिक्स कर ली हूँ। अब इसे भी मैं यहाँ पर रख दे रही हूँ इसके साइड में। इसे भी अच्छे से बिल्कुल इक्वली फैला लेना है। अब यहाँ पर मैं एक चीज़ का स्लाइस रख दे रही हूँ। चीज़ वैसे भी बच्चों को बहुत पसंद आता है और wrap में चीज़ इस तरह से रखने से बहुत ही टेस्टी लगेगा। अब थोड़ा सा फ्लेवर के लिए मैं ऊपर से ऑल पर्पस सीजनिंग या आपके पास पिज़्ज़ा सीजनिंग हो या ऑरिगेनो पाउडर हो, उसे भी इस तरह से छिड़क दीजिएगा। देखिए इस तरह से रोटी के हमारे चारों सेक्शन में टॉपिंग बिल्कुल अच्छे से हो गया है। अब ये मेयोनीज साइज़ का सेक्शन लेकर हम ये ऑनियन के ऊपर इस तरह से फोल्ड करेंगे और हल्के हाथों से प्रेस कर देंगे। प्रेस करते हुए हम इसको फिर से इस तरह से फोल्ड करेंगे ये पनीर के ऊपर और फिर से इस तरह से फोल्ड कर लेंगे। ये हमारा बिल्कुल पूरा अच्छे से फोल्ड हो गया है। देखिए अब इसे आप बटर के साथ हो या ऑयल के साथ हो, हल्के से तवे पे, गैस में तवे के ऊपर हो या आप सैंडविच मेकर में हो या ग्रिल पैन में हो, इसे हल्के हल्के सेक लीजिएगा। आज मैं आपको सिंपली तवे के ऊपर सेकना सिखाऊँगी, तो चलिए सेक लेते हैं। तवा पे थोड़ा सा बटर लगा ले रही हूँ। अब इसके ऊपर बहुत ही सेफली हम roti wrap को रख देंगे। इस टाइम फ्लेम बिल्कुल लो रखेंगे। दो मिनट लीड से कवर कर दे रही हूँ ताकि अंदर का सब्जी थोड़ा सॉफ्ट हो जाए, चीज़ भी अच्छे से मेल्ट हो जाए। दो मिनट हो चुका है। ऊपर मैं थोड़ा सा फिर से बटर लगा दे रहे हैं। इसे दूसरे साइड टर्न कर दे रही हूँ। देखिए कितना अच्छे से पक गया है ये साइड, बिल्कुल क्रिस्पी गोल्डन ब्राउन हो गया है। फिर से लिड से कवर कर दे रही हूँ दो मिनट के लिए। दो मिनट हो चुका है। दूसरे साइड भी अच्छे से पक गया है। इसे मैं आपको प्लेट में निकाल के दिखा रही हूँ।
देखिए, ये हमारा पहला wrap बन के रेडी हो गया है। ये कितना अच्छा सा और प्यारा सा लग रहा है। इसे मैं ज़रा आपको कट करके दिखाती हूँ अंदर की फीलिंग और क्रीमनेस। देखिए, इस तरह से हमें कट कट कर लेना है। ये देखिए, अब ज़रा देखिए अंदर का टेक्सचर किस तरह से है, कितना क्रीमी है और कितना यम्मी सा दिख रहा है। चलिए इसी तरह मैं आपको दूसरे स्टाइल से भी बना के दिखाती हूँ।
इसी तरह दूसरे wrap के लिए मैं यहाँ पर फिर से एक रोटी ले ली हूँ। अब रोटी के ऊपर मैं बटर को इस तरह से स्प्रेड कर ले रही हूँ। अब मैं इसके भी उसी तरह चारों सेक्शन में वेजिटेबल को रखूँगी। पहले सेक्शन में मैं।
कैबेज को फाइनली स्लाइस कर ली हूँ, इसे रख रही हूँ। दूसरे सेक्शन में मैं टमाटर को रख रही हूँ। इसे मैंने छोटे-छोटे स्क्वायर साइज़ में कट कर ली हूँ। अब नेक्स्ट सेक्शन में मैं प्याज को रख रही हूँ। इसे भी मैं सेम स्क्वायर साइज़ में ही चॉप कर ली हूँ। अब लास्ट सेक्शन में मैं कैप्सिकम से उसी तरह चॉप करके रख रही हूँ और ऊपर से थोड़ा सा स्वीट कॉर्न डाल दी हूँ। और स्वीट कॉर्न ना हो तो आप अवॉइड भी कर सकते हैं। अब इन सब के ऊपर थोड़ा सा क्रीमीपन के लिए मैं मेयोनीज इस तरह से डाल दे रही हूँ। फिर थोड़ा सा हाफ टी स्पून के जैसे black pepper powder, chilli flakes half teaspoon, एक चीज़ स्लाइस ली हूँ, इसको चार टुकड़े कर ली हूँ और चारों सेक्शन में इस तरह से ऊपर रख रही हूँ। और सेम प्रोसेस से इस तरह से सबसे पहले कैबेज का पोर्शन इस तरह से उठा के टमाटो के ऊपर रखना है और फिर इसे हल्का सा प्रेस करते हुए फिर दूसरे तरफ इस तरह से फोल्ड करना है। फिर लास्ट में इस तरह से फाइनली हम फोल्ड कर लिए हैं। देखिए बिल्कुल अच्छे से फोल्ड हो गया है। अब मैं इसे भी तवा के ऊपर रख रही हूँ, इसमें भी बटर डाल दे रही हूँ और सेम प्रोसेस से उसी तरह लीड बंद करके हम इसे भी दो-दो मिनट में के लिए ढक देंगे और एक साइड जब हमारा पक गया तो दूसरे साइड टर्न कर लेंगे और इस तरह दोनों तरफ अच्छे से बिल्कुल क्रिस्पी होने तक पका लेंगे। देखिए इस तरह से दूसरा wrap भी हमारा बनके रेडी हो गया है। ये देखिए इसे फाइनली हमारा ये दूसरा wrap बनके बिल्कुल अच्छे से रेडी हो गया है। इसका भी क्रीमीपन देखिए कितना अच्छा सा लग रहा है, टेस्टी सा, यम्मी सा।
देखिए इसमें इतना क्रीमीपन है कि ये हमारा ओवरफ्लो हो जा रहा है।
अब मैं ये तीसरा और लास्ट wrap बना रही हूँ। इसके लिए मैंने शेजवान चटनी को पूरे रोटी में फैला ली हूँ। अब इसके पहले सेक्शन में मैं कैप्सिकम को इस तरह से गोल कट करके डाल रही हूँ और ऑनियन को भी उसी तरह से कट कर ली हूँ।
दूसरे सेक्शन में फाइनली स्लाइस्ड कैबेज रख रही हूँ, उसके ऊपर इस तरह से गोल कटा हुआ टमाटर रख रही हूँ। थर्ड में स्वीट कॉर्न रख दे रही हूँ इस तरह से अच्छे से बिल्कुल। लास्ट वाले सेक्शन में मैं फिर से इस तरह से चीज़ स्लाइस्ड को रख रही हूँ, ऊपर से चिली फ्लेक्स और ऑल पर्पस सीजनिंग डाल दे रही हूँ और सेम उसी तरह से मैं फोल्ड कर ले रही हूँ और इसी तरह से तवे पे इसे भी सेक लेंगे। देखिए ये हमारा तीसरा और आखिरी wrap भी बन के बिल्कुल रेडी हो गया है। तो आपने देखा बची हुई रोटियों का हम लोग किस तरह से एकदम टेस्टी सा नाश्ता बनाए हैं और कितने कम समय में कम इंग्रेडिएंट से हमने एक अच्छा सा नाश्ता कहिए और wrap कहिए बना के रेडी की हूँ। इस तरह से छोटे मोटे ट्विस्ट करके हम रात का बचा हुआ रोटी को आसानी से टेस्टी और मज़ेदार बना के बच्चों को या बड़ों को किसी को भी दे सकते हैं, उसे बहुत पसंद आएगा। ज़रूर से आप इस तरह से ट्राई कीजिएगा बनाने के लिए, आपके घर में भी सबको बहुत पसंद आएगा। वीडियो अगर हमारी अब तक की पसंद आई हो तो लाइक शेयर ज़रूर से कीजिएगा। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।